नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम करने जा रहे हैं संख्या पद्धति के दो प्रश्नों को। तो दोस्तों यहाँ पर प्रश्न दिया है, प्रश्न क्या दिया है, यदि दो अंकों की संख्या और उसको उलटने से बनी संख्या का योग निन्यानवे है तो संख्या के अंकों का योग क्या होगा। तो दोस्तों इस प्रकार के प्रश्नों को करने के लिए हमको पहले मानना पड़ेगा, माना मान लेते हैं कि माना कि इकाई का अंक x है तथा दहाई का अंक मान लेते हैं y है। अब दोस्तों प्रश्न क्या बोल रहा है अपने से, दो अंकों की संख्या क्या हो जाएगी, इकाई का अंक x है तो दहाई का, दहाई में टेन वाई प्लस एक्स, ये दोस्तों पूरी संख्या हो जाएगी हमारी पहली दो अंकों से बनी संख्या है। तो दहाई में दस का गुणा कर देंगे और इकाई में एक का गुणा कर देंगे तो हमारी पहली संख्या ये हो जाएगी। और दूसरी संख्या क्या बोल रहा है, उसके अंकों को उलटने पर। अब उलटने पर सर क्या करेंगे हम, यहाँ पर टेन एक्स हो जाएगा और यहाँ पर प्लस वाई हो जाएगा। अब प्रश्न क्या बोल रहा है, उनका योग, तो इन दोनों को जोड़ देंगे, यहाँ पर निन्यानवे है। अब दोस्तों हमको संख्या ज्ञात करनी है तो इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे। दस और एक ग्यारह वाई हो जाएगा प्लस ग्यारह एक्स हो जाएगा बराबर नाइन्टी नाइन। अब ग्यारह को बाहर निकाल लेंगे, x plus y to ninety nine, x को इसके नीचे पहुंचा देंगे, एक्स प्लस वाई बराबर निन्यानवे बटे ग्यारह, इसको हल कर लेंगे, इसका आंसर आएगा नौ। उम्मीद है दोस्तों आपको समझ में आया होगा। अब अगला प्रश्न करते हैं। दो अंकों की किसी संख्या और उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का अंतर तिरसठ है तो उस संख्या के अंकों का अंतर क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ पर दिया है, वही सवाल है, मान लेते हैं इकाई का अंक का अंक एक्स है तथा दहाई का अंक वाई है। दोस्तों संख्या क्या बनेगी हमारी? टेन वाई प्लस एक्स। और दूसरी संख्या क्या बनेगी हमारी? टेन एक्स प्लस वाई। ये पहली संख्या बन गई और उसको उलटने पर ये संख्या बन गई। अब क्या बोल रहा है, उनका अंतर तिरसठ है तो उनको घटा देंगे। ये कोष्टक में लेना पड़ेगा क्योंकि बाहर माइनस का घटाने का चिन्ह है इसलिए। अब दोस्तों इसको हल करेंगे। इसका माइनस का अंदर गुणा हो जाएगा, जो हो जाएगा माइनस टेन एक्स और minus y equal to sixty three. अब इसको घटा देंगे। यहाँ पर दोस्तों ये प्लस का है और ये माइनस का है, तो यहाँ पर हो जाएगा नाइन वाई, ये माइनस है और ये प्लस है, तो दस में से एक गया बचाएगा, ये नाइन एक्स हो जाएगा इक्वल टू सिक्सटी थ्री। यहाँ से नौ बाहर ले लेंगे, y minus x equal to sixty three minus x equal to sixty three by nine equal to seven. यही हमारा आंसर होगा। उम्मीद है दोस्तों आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।